नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों, जो N F L national fertiliser limited, उसके अंदर मैनेजमेंट ट्रेनिंग का एग्जाम हुआ था, जिसके अंदर MARKETING के लिए एमटी का एग्जाम हुआ था MARKETING के लिए, उसका रिजल्ट आ चुका है। उसका जो रिजल्ट आया है वो ऑफिशियल अभी तक अनाउंस नहीं हुआ है। जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है, जिन स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है, उनको पर्सनल मेल भेजे गए हैं। जिन स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ उनको पर्सनल मेल भेजे गए हैं कि आपका सिलेक्शन हो चुका है, आपका interview इस डेट को है। बहुत सारे स्टूडेंटों का कॉल आया था मेरे पास कि हमारे, हमारे पास मेल आया हुआ है एनएफएल से कि हमारा interview इतनी तारीख को है। तो अब interview की प्रिपरेशन कैसे करना है, बहुत सारे स्टूडेंटों का कॉल इसलिए आया था कि सर इसकी interview की प्रिपरेशन कैसे करना है, क्योंकि इसका जो interview है एमटी का, इसका interview मैंने दो बार दिया हुआ है। तो उसके एनएफएल में जॉब भी की है, तो एनएफएल के जो स्ट्रक्चर है, वर्किंग प्रोसीजर है, उसके बारे में बहुत अच्छे से जानता हूँ। तो इसके interview की प्रिपरेशन की जो क्लासेस हैं एक से दो दिन के अंदर स्टार्ट होने वाली है। जो क्लासेस रहेंगी वो ऑनलाइन रहेंगी, ठीक है। ऑनलाइन हमारे किसी एप्लीकेशन के अंदर जो क्लासेस है, ABHYAAS AGRI ACADEMY की एप्लीकेशन, वहाँ पर इसकी क्लासेस चलेंगी। आपको कंप्लीट प्रिपरेशन इस interview की कराई जाएगी कि हमको आगे पढ़ना क्या है। फिर भी मैं आपको है ना बेसिक चीज़ें बता देता हूँ कि आपको किस प्रकार से तैयारी करना है, ठीक है। आइए हम बात करते हैं कि हमको तैयारी में करना क्या होता है। देखो, किसी भी interview की जब हम प्रिपरेशन करते हैं, किसी भी interview की हम जब प्रिपरेशन करते हैं, तो सबसे बेसिक जो है हमको अबाउट इंट्रोडक्शन, आपको हम सबसे पहले interview के अंदर कुछ पॉइंटों को याद रखना है। आप किसी भी है ना चीज़ का interview देने जाओ तो आपको कुछ बेसिक पॉइंट है। सबसे पहला पॉइंट होता है अबाउट इंट्रोडक्शन, है ना, आपको अपने बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। अबाउट इंट्रोडक्शन ये हो गया बेसिक पॉइंट एक तो, ठीक है ना, कि आपको अपने नाम, जो भी फैमिली है, बैकग्राउंड है, आपका बीएससी, एमएससी या पीएचडी है, ये कहाँ से हुआ है, सब कुछ ये वैसे हमको बताना होता है इंट्रोडक्शन के अंदर, ठीक है। अब जिस, अब यहाँ से जब हम ये सारी चीज़ें बता देते हैं तो क्या होता है, जो interview वाले होते हैं फिर यहीं से अगला क्वेश्चन पूछते हैं, अच्छा कि आपके एरिया के अंदर किस प्रकार का क्रॉपिंग पैटर्न है, किसान कौन से टाइप के फर्टिलाइजर, अब देखो फर्टिलाइजर interview है तो यहाँ पर आपसे ये क्वेश्चन बनता है कि अच्छा आपके एरिया के अंदर जो फार्मर्स हैं या कौन सी कंपनी लीडिंग कंपनी है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन ये बनेगा कि अच्छा आपके एरिया के अंदर कौन सी कंपनी का फर्टिलाइजर ज़्यादा बिकता है, कौन सा यूरिया ज़्यादा बिकता है ना, किस अलग-अलग कंपनी का, किसान किसको प्रेफर करते हैं। तो बेसिक आपको नॉलेज होना चाहिए कि आपका एरिया जो है ना, आपके एरिया के अंदर क्रॉप कौन सी लगाते हैं, ठीक है, क्रॉप कौन सी लगाते हैं और वहाँ पर फर्टिलाइजर जो है, ठीक है, किसान कौन सा फर्टिलाइजर का यूज करना है, ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। चलिए दूसरा, अगर आपने एमएस, देखो सभी लोगों ने भाई एमएससी होंगे, ठीक है, विदाउट एमएससी तो इसके अंदर फॉर्म ही नहीं था, तो आपको अपने एमएससी जो आपने रिसर्च की है, थीसिस वर्क किया है, एमएससी के बारे में आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए। एमएससी पर interview होता है, ठीक है। तो एमएससी जो भी, जिस भी सब्जेक्ट से आपको एमएससी किया है तो सब्जेक्ट नॉलेज एक बेसिक रिक्वायरमेंट होती है। जिस सब्जेक्ट से आपने एमएससी की है तो आपका नॉलेज होना चाहिए, थीसिस वर्क का नॉलेज आपको होना चाहिए। तीसरा बात करते हैं हम, अब आप एनएफएल का interview देने जा रहे हैं तो एनएफएल के बारे में आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है ना, जितनी भी इंफॉर्मेशन है एनएफएल के बारे में उसको आपको रीड करना है। क्या करना है आपको, इसको रीड करना है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कि एनएफएल जो है कितने प्रोडक्ट बनाती है, ठीक है, एनएफएल की इस्टेब्लिशमेंट का वही, ये बेसिक चीज़ है ना, इस्टेब्लिशमेंट, प्रोडक्ट कितने बनाती है, कितने प्रोडक्ट में डील करती है, उसके प्लांट कहाँ कहाँ पर हैं, ठीक है कि नहीं, ये सारी चीज़ें आपको है ना, कितना प्रोडक्शन एनुअल प्रोडक्शन करती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको मालूम होना चाहिए एनएफएल के बारे में ना, कितने प्रोडक्ट बनाती है, यूरिया का प्रोडक्शन कितना करती है, ठीक है, इसके बारे में एनएफएल का इस्टेब्लिशमेंट क्या है, पूरी सारी चीज़ एनएफएल के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एनएफएल के बाद इंडिया की जो लीडिंग फर्टिलाइजर कंपनी है, आपको कम से कम 10-15 फर्टिलाइजर कंपनी के नाम तो पता होना ही चाहिए। तो अगला जो पॉइंट है फोर्थ नंबर का क्या है कि आपको फर्टिलाइजर जो कंपनियां हैं, जो जो मेजर कंपनियां हैं फर्टिलाइजर कंपनी, ठीक है, ये जो फर्टिलाइजर कंपनी है और इनके नेम, ठीक है, कौन सी फर्टिलाइजर और उनका जो मेजर फर्टिलाइजर होता है, हर देखो हर कंपनी का एक ना एक ब्रांड बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हर कंपनी का एक ब्रांड जो होता है बहुत ज़्यादा चलता है पर्टिकुलर किसी भी एरिया के अंदर। तो ऐसे कोई भी कंपनी है उसके बारे में आपको जो फर्टिलाइजर है, जो ब्रांड होता है उसका, उसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। अब ये फर्टिलाइजर है तो फर्टिलाइजर से बेसिक जितनी भी जानकारी है सॉइल साइंस में, फर्टिलाइजर के बारे में आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए ना। एनपी के फर्टिलाइजर क्या है, ठीक है, इसके बाद कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर क्या होता है, स्टेट फर्टिलाइजर क्या होता है, मिक्स्ड फर्टिलाइजर क्या होता है, मीन्स फर्टिलाइजर के बारे में आपको पूरी कंप्लीट नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको किसके बारे में, फर्टिलाइजर के बारे में आपको क्या होना चाहिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होना चाहिए ना, न्यूट्रिएंट कंटेंट वगैरह सारी चीज़, एनालिसिस प्रोसेस, ये बेसिक चीज़ें आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। देन इसके बारे में देखो यहाँ पर आपको है ना एनएफएल का जो वर्किंग प्रोसीजर होता है, वहाँ पर किसानों से भी काम करना होता है, किसानों के साथ जुड़ना होता है, ठीक है। तो आपको है ना थोड़ा बेसिक जो है मिट्टी के बारे में, सॉइल हेल्थ कार्ड के बारे में भी जानकारी होना चाहिए, ठीक है। किसके बारे में, सॉइल हेल्थ कार्ड, ठीक है। सॉइल हेल्थ कार्ड जो होता है इसके बारे में, मिट्टी परीक्षण के बारे में, कितने न्यूट्रिएंट का हम एनालिसिस करते हैं उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। ये पॉइंटों को आप लिख लेना और क्या क्या आपको पढ़ना है, ठीक है। और क्या पढ़ना है इसके बाद इंडिया का भाई टोटल एनुअल प्रोडक्शन, इंडिया का, ठीक है, इंडिया का जो एनुअल प्रोडक्शन होता है, इंडिया का जो एनुअल प्रोडक्शन है, एनुअल प्रोडक्शन जो होता है इंडिया का फर्टिलाइजर का, ठीक है, फर्टिलाइजर ये आपको पढ़ना है ना। फर्टिलाइजर प्रोडक्शन कितना होता है इंडिया के अंदर, कंजप्शन कितना है, एनुअल प्रोडक्शन कितना होता है इंडिया के अंदर, है ना। देन इसके बाद, ठीक है, दूसरा पॉइंट आपको कंजप्शन पढ़ना है, ठीक है, कंजप्शन पढ़ना है कि इंडिया के अंदर खपत कितनी है, कंजप्शन पढ़ना है। देन इसके बाद डिमांड, कितनी डिमांड है हमारे पास इंडिया के अंदर, है ना, फार्मर्स की जो फर्टिलाइजर डिमांड होती है, ठीक है, फर्टिलाइजर डिमांड के आपको बारे में पढ़ना है। देखो कि फर्टिलाइजर प्रोडक्शन कितना होता है, कंजप्शन कितना है, डिमांड कितना है। ये जो बीच बीच में हर साल हमें ये देखने को मिलता है कि फर्टिलाइजर की शॉर्टेज आ जाती है, ये शॉर्टेज क्यों आती है, इसका रीज़न आपको पता होना चाहिए ना। आप देखते होंगे बार बार ये पढ़ते हैं आप, है ना, न्यूज़पेपर के अंदर कि इंडिया के अंदर रबी सीजन के अंदर आप देखते होंगे फर्टिलाइजर की शॉर्टेज आ जाती है ना, यूरिया नहीं मिलता, ठीक है, डीएपी नहीं मिलता, तो ये फर्टिलाइजर शॉर्टेज जो एक मेजर प्रॉब्लम है, ठीक है, फर्टिलाइजर शॉर्टेज, ठीक है ना, इसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए क्या कारण है फर्टिलाइजर शॉर्टेज का। देन इसके बाद आपको पता होना चाहिए फर्टिलाइजर सब्सिडी, है ना, भारत सरकार फर्टिलाइजर पर जो सब्सिडी देती है, ठीक है, सब्सिडी जो अलग अलग टाइप की होती है, जैसे डीबीटी, ठीक है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र है, डीबीटी के बारे में पता होना चाहिए आपको। इसके बाद एक सब्सिडी चलती है न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी, कौन सी, न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी, ठीक है, न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी जो होती है, तो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। किसके बारे में, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र क्या है, न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी क्या होती है, ठीक है, इंडिया जो है कितने फर्टिलाइजर इंपोर्ट करता है, इसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए ना। इंडिया फर्टिलाइजर जो इंपोर्ट करता है किस किस कंट्री से करता है, ठीक है, बेसिक जो आपको मिल जाएगा डाटा, फर्टिलाइजर इंपोर्ट, ठीक है, कितने फर्टिलाइजर इंपोर्ट करता है, यूरिया कहाँ से इंपोर्ट करता है, ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है क्या। तो ये इतनी जो बेसिक जानकारी है किसी, है ना आपको, और आपके एरिया के अंदर कौन सा फर्टिलाइजर का ब्रांड ज़्यादा चलता है, ये भी एग्जाम में पूछते हैं। अच्छा, कि आपके एरिया के अंदर कौन से फर्टिलाइजर कंपनी का है ना ब्रांड ज़्यादा चलता है, आपकी अगर पोस्टिंग हम वहाँ पर कर देंगे तो हमारी एनएफएल का जो है, ठीक है, कैसे आप बढ़ाओगे, है ना, आप इस कंपनी में क्यों आना चाहते हैं, क्वेश्चन तो ये रहेगा कि आप ये जॉब क्यों करना चाहते हैं, ये तो देखो जनरल क्वेश्चन होता है, हर स्टूडेंट से पूछा जाता है। क्लियर है यहाँ तक सारी चीज़ें आपको समझ आई होंगी ना। तो मैंने जो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं किसी interview जो एनएफएल से रिलेटेड है, बाकी जनरल एग्रीकल्चर है भाई, ये तो बेसिक चीज़ है जनरल एग्रीकल्चर। आप एमएससी हो तो आपको जनरल बेसिक एग्रीकल्चर के बारे में तो पता होगा ही, क्रॉप्स के बारे में, डिजीज़ के बारे में, ये जनरल चीज़ें तो आपको मालूम होगा। ये तो कि अब आप एमएससी हो, ठीक है, मास्टर्स हो तो ये तो आपको है ना, एक आपका एमएससी होना चाहिए, एमएससी के बारे में नॉलेज होना चाहिए, और फर्टिलाइजर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उनका आपको नॉलेज बहुत अच्छे से होना चाहिए, ठीक है। और ज़्यादा कुछ interview बहुत भारी होता नहीं है किसी भी चीज़ का, है ना, किसी भी चीज़ का जो interview इतना भारी नहीं होता। interview interview जो होता है वो होता है कॉन्फिडेंस बेस, ठीक है। अगर आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है, कॉन्फिडेंस लेवल ही चेक किया जाता है कि आपका आंसर देने का तरीका कैसा है, ठीक है। तो इसकी जो क्लासेस हैं और जो स्टूडेंट interview की प्रिपरेशन करना चाहते हैं वाकई, है ना, देखो जॉब बहुत अच्छी है, सैलरी मिलेगी लगभग सिक्सटी फाइव से ऊपर ही, ठीक है, sixty five seventy thousand salary मिलेगी, बहुत अच्छी जॉब है, ठीक है। तो इसकी जो प्रिपरेशन है, इसकी है ना गाइडेंस है प्रॉपर कैसे तैयारी करना है, तो इसकी जो क्लासेस है परसों से यानी हमारे यहाँ स्टार्ट होंगी, ठीक है ना। आज कितनी है, ट्वेंटी फाइव है ना, ट्वेंटी सेवन से, ठीक है, ट्वेंटी सेवन मई से स्टार्ट होंगी, ठीक है, ट्वेंटी सेवन मई से स्टार्ट होंगी। और स्टार्ट जो रहेंगी, ठीक है, इवनिंग टाइम में रहेंगी। कब रहेंगी, इवनिंग टाइम के अंदर, ताकि जो स्टूडेंट कहीं भी जॉब करते हैं, कहीं भी किसी भी कंपनी में अगर, तो इवनिंग टाइम के अंदर हम क्लासेस रखेंगे, जैसे आपको है ना, जो भी जिस स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है तो है ना इवनिंग में फ्री हो जाएगा। इसके बाद हम सारी जो क्लासेस है इवनिंग कहाँ पर पढ़ने वाले हैं, एप्लीकेशन पर पढ़ने वाले हैं। इसके बाद आपका मॉक interview भी कराया जाएगा, ठीक है, मॉक interview भी रहेंगे, है ना।
एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा आपको मॉक interview भी कराए जाएंगे, ठीक है। तो इस कोर्स से रिलेटेड जो जानकारी है, interview की कोर्स से रिलेटेड जो जानकारी होती है, आप मेरे को nine one three one three eight seven two zero four इस नंबर पर व्हाट्सअप करें, मैसेज सेंड कर दें मेरे को आप, ठीक है, और जानकारी ले लें क्या फीस स्ट्रक्चर रहेगा सारी चीज़ों के बारे में, अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक प्रॉपर अच्छे से गाइड कर सकता हूं, क्योंकि मैंने ये दो बार interview दिया है और एन एफ एल के अंदर वर्क भी किया है, तो इसलिए आपको सारी चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से बता पाऊँगा मैं। तो जैसे आपका interview जो है अच्छे से हो जाएगा, आपके सिलेक्शन के चांसेस क्या होंगे अदर स्टूडेंट से ज़्यादा होंगे। I hope दी गई जानकारी आपको समझ आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।